दोस्तों हिंदू धर्म में साल में दो बार मनाये जाने वाले नवरात्री का विसेश महत्व है इस सुपर्वो में मा दुर्गा के नौ रूप की पुजा की जाती है साल में पहले चैत्र नवरात्री आती है और दूसरी सार्दिय नवरात्री का परवाता है नौ दिनों में मा दुर्गा की पुजा के साथ लोग व्रत भी रखते हैं हाला कि व्रत रखने वाले को इन दिनों में कुछ खास बातों का ध्यान भी रखना होता है। व्रत रखने से मा दुर्गा को प्रसंद किया जा सकता है। नवरात्र के पहले दिन घर में कलस तापिस करने के बाद आने वाले नौ दिनों तक भक्तों को कुछ नियमों का पालन क करना होता है मान्यताओं के मुताबिक जो लोग वरत रखते हैं उन्हें नवरात्री के दौरान कुछ काम भूलकर भी नहीं करने चाहिए ऐसे में उन्हें मादुर्गगे क्रोद का भागी बनना पड़ सकता है तो आये जानते हैं उन कामों के बारे में जिसे नवरात्री में सारिरिक संबन मान्यता है कि नवरात्री के नौ दिनों में वरत के दौरान सारिरिक संबन नहीं बनाने चाहिए ऐसा करने से वरत का फल नहीं मिलता है दूसरा भोजन नवरात्री में खाने पिने पर भी खास द्यान रखा जाता है नवरात्री में नौन वेज का सेवन नहीं करना चाहिए साथ ही लसुन और प्याज भी नहीं खाना चाहिए नौ दिनों के व्रत के दोरान अपने घर में सुद्ध खाना बनाना चाहिए और सात्विक भुजन ही करना चाहिए तीसरा है सरिल की साफ सफाई नवरात्री में सरिल को बिल्कुल साफ रखे सुबह उठते हिस्नान अवश्य करे नवरात्री में व्रत रखने वालों को नौ दिनों तक डाडी मुच नाखून और बाल नहीं काटने चाहिए और नहीं कटवाने चाहिए चोथा काम, घर खाली न छोड़े। नवरात्री में कलस्थापित और अखंडदिप प्रजवलित करने के बाद घर को खाली नहीं छोड़ना चाहिए। नवरात्री में घर में ताला लगा कर बार नहीं जाना चाहिए। पांचवा काम, दिन में सोना। नवरात्री में आपकी निन्द भी काफी माईने लगती है। ऐसी मान्यता है कि नवरात्री के दिनों में दिन के वक्त निन्द नहीं लेनी चाहिए। छटा काम है चमडा, मान्यता है कि नवरात्री में चमडे से बनी चीजे नहीं पहननी चाहिए, जूते चपल भी चमडे के बने हैं तो उन्हें नहीं धारां करना चाहिए. साथवा काम है कपड़े मान्यता है कि नवरात्री में काले रंग के कपड़े धारन नहीं करने चाहिए नवरात्री के नौ दिनों में काले रंग के कपड़े पहनने से परहेश करे